Ghaziabad के कोतवाली थाना क्षेत्र के शंभू दयाल कॉलेज में गंभीर हादसा हो गया। यहां पर कांवड़ियों के ठहरने की व्यवस्था की गई थी और वहीं पर लगे एक खंबे में करंट आ गया, जिसमें दो कांवड़िया मौत का शिकार हो गए। हालांकि एक कांवड़िया बाल बाल बच गया, लेकिन दूसरे की तो मौत ही हो गई। मृतक का नाम नानू बताया जा रहा है।
मेरे पास एक कांवड़िया सामने एस डी कॉलेज से आया हुआ है, जब वो यहाँ मृत अवस्था में अस्पताल में लाया गया था।
सर क्या सर क्या ना, क्या नाम था, क्या मौत थी, किस तरह की मौत हुई है सर?
किस प्रकार से उसकी मौत हुई होगी?
नन्नू नाम था, पिताजी का नाम उसका महेंद्र था और उम्र लगभग बीस साल थी और शायद जान के करंट लगने से उसकी मृत्यु हुई है, जिस तरह के साथ के वालों ने बताया, लाने वालों ने।
वहीं घटना के बाद दूसरे कांवड़ियों ने जमकर हंगामा किया और अस्पताल में जमकर डॉक्टर व कर्मचारियों के खिलाफ नारेबाजी की। हंगामे का पता लगते ही प्रशासन की टीम और पुलिस अधिकारी मौके पर पहुंचे और हंगामा कर रहे कांवड़ियों को समझाया। सभी कांवड़ियों ने पुलिस को बताया कि जब वे नानू को अस्पताल लेकर गए तो डॉक्टर ने नानू को देखने की बजाय दूर से ही कह दिया था कि इसमें कुछ नहीं है, जबकि उसके बाद की गई ईसीजी रिपोर्ट में वो जिंदा था और चौथी ईसीजी रिपोर्ट तक नानू की मौत हो गई।
घटना ये हुई, हम सारे जाके आराम कर रहे थे। साथ का घोड़ा जो था वो धूप बत्ती कर रहा था। वहाँ सारे पाइप जितने भी लगे हुए हैं जिन पे कावर झुलाते उसमें करंट आ रहा था। करंट आ रहा था, जिससे भोले ने टच किया और उसे करंट लग गया। उसके साथ एक भोले को और करंट लगा, झटका लग के भोला तो छूट गया। ये भोला है सामने, ये भोला,
हाँ, तो कोई बात नहीं, हो जाता
दो भोलों को करंट लगा, जिसमें से एक की मौके पे मौत हो गई, दूसरा बच गया। उसे उठा के उसके बाद हम अस्पताल लेके आए। अस्पताल में लाने के बाद डॉक्टर ने कोई कार्रवाई नहीं करी। चाय का कप रख के आगे बैठा था और कहने लगा पाँच मिनट इंतजार करो, इसमें कुछ नहीं है। तीन ईसीजी की रिपोर्ट निकली, तीन ईसीजी में इसमें जान थी, चौथी निकली ब्लैंक निकली। उसके बाद वहाँ गए दोबारा डिग्री कॉलेज पे, बिजली वाला आया, सर ने कोई वो थे लोकेश कुमार दरोगा जी, उन्होंने बुलवाया, कह के फ़ोन करके दस फ़ोन करने पे तो आया। बताइए पुलिस प्रशासन भी अकेले क्या कर लेगा, डॉक्टर कुछ नहीं करेंगे, कोई ड्यूटी नहीं बनती। पुलिस प्रशासन के करने से पूरी यूपी चल जाएगी।
अब पूरी घटना में लापरवाही बरतने वाले डॉक्टर, बिजली विभाग के कर्मचारियों समेत ठेकेदार के खिलाफ एफ आई आर दर्ज की गई है, जिनके खिलाफ पुलिस ने सख्त कार्रवाई करने व मृतक नानू के परिजनों को मुआवजा दिलाने की बात भी सरकार के समक्ष रखने की बात कही है।
यहाँ पे कोतवाली थाना क्षेत्र में शंभू दयाल इंटर कॉलेज है, जिसमें कांवड़ शिविर लगा हुआ था। आज दोपहर के समय में एक लोकल ठेकेदार के माध्यम से उस स्कूल के मिडिल में एक रॉड पे चार लाइटें लगाई गई थी। उसमें और शहर में जितने भी पोल्स हैं सब कवर्ड हैं, आप देख रहे हैं, बट उस पोल में अंदर चूंकि दोपहर का इशू था उस पर कोई कवर नहीं था। और एक उस पे से एक कांवड़िया जो भोले थे, सोलह साल उम्र है, नन्हे नाम है, वो विजयनगर थाना क्षेत्र के अंतर्गत Ghaziabad में कैलाश नगर के रहने वाले रहने वाले हैं।
उस उसने उसको टच कर लिया। उसके बाद दो अदर कांवड़ियों ने ईंटे से उसको छुड़ाया और बगल में के के हॉस्पिटल है, वहाँ तक ले जाते हुए हॉस्पिटल तक वो था, उसके बाद डेथ हो गई। इस संबंध में विद्युत सुरक्षा को काफ़ी ब्रीफ किया गया था मीटिंग्स में कि कनेक्शन अस्थाई हो या अस्थाई हो, आपको सभी शिविर को चेक करके वहाँ एक प्रमाण पत्र देने की ज़रूरत है कि मतलब हम आप विद्युत से पूरी तरह से सुरक्षित हैं। ये उनके द्वारा लापरवाही बरती गई। शेष जिस ठेकेदार ने आज मिड में कराया उसके द्वारा लापरवाही बरती गई कि तार ओपन क्यों रहे वहाँ तक। और तीसरे नंबर पे जो हॉस्पिटल में जाने पे हम लोगों ने हर ब्रीफिंग में बताया था कि इस बार कुंभ मेले की तरह जो भी पुलिस प्रशासन का और जितने भी लाइन डिपार्टमेंट हैं उनका जो व्यवहार होगा कांवड़ियों के साथ या भोले के साथ, वो इतना अच्छा हो कि मतलब वो बाहर जाके मैसेज दें कि हमारे हम, हमसे लोग इतने पॉजिटिवली पेश आए। बट डॉक्टर्स के द्वारा भी ये अच्छा व्यवहार नहीं किया गया। तो तीनों पे मुकदमा पंजीकृत किया जा रहा है। आप देख रहे हैं हम थाने में खुद बैठे हुए हैं और उसके परिवार को जितनी संभव है वो हम लोग सब तरह से मदद के लिए रेडी हैं। कोई घर में टी बी का पेशेंट है उसका भी इलाज हम लोग फ्री कॉस्ट कराएंगे और उन पर पूरा ध्यान देंगे।